दाल चावल तो एक ऐसी डिश है, जब कुछ और ना बनाने और खाने का मन करे तो चलो भाई दाल चावल बनाते हैं, जो जल्दी भी बन जाएँगे और टेस्टी भी लगेंगे। तो आज मैं भी वही बना रही हूँ। तो सबसे पहले मैंने मसूर की दाल ली, उसको वॉश कर लिया है अच्छे से, फिर मैंने उसको कुकर में चढ़ा दिया है, दो से तीन सीटी लगवाई हैं, जिसके अंदर मैंने पहले नमक डाला था, हल्दी डाली और फिर मैंने कुछ खड़े मसाले डाले, जैसे तेज़ पत्ता डाल दिया, दालचीनी डाल दी, फिर मैंने इसके अंदर थोड़ी सी काली मिर्च डाल दी, दो से तीन ही डाले और फिर मैंने थोड़ा सा देसी घी डाल दिया, जिससे टेस्ट अच्छा आता है और कुकर को बंद करके दो से तीन सीटी लगवाने के लिए रख दिया। फिर मैंने सोचा कि ना दाल के साथ थोड़े आलू फ्राई भी बनाते हैं, जिससे टेस्ट अच्छा आता है। तो आलू को स्लाइसिस में कट कर लिया है। आप इसी स्लाइसिस में कट करें जिससे खाने में बहुत ही टेस्ट लगेंगे और जल्दी से पक भी जाएँगे। तो मैंने कट करके उनको पानी में वॉश कर लिया है। फिर मेरी जब तक दाल में सीटी आ रही थी, मैंने सोचा तड़के की तैयारी करती हूँ। मैंने टमाटर लिए हैं दो से तीन, उनको बारीक कट कर लिया है। दो से तीन हरी मिर्च ली है, उनको भी बारीक कट कर लिया है और थोड़ा सा अदरक लिया, उसको भी बारीक बारीक कट कर लिया। तो दाल भी उबल गई थी। तो फिर मैंने उसके अंदर थोड़ा सा गर्म करके पानी डाल दी, जिससे उसकी जो कंसिस्टेंसी है वो ठीक हो गई थी। तो अब तड़का लगाते हैं। मैंने तेल के अंदर जीरा डाला है और फिर टमाटर, मिर्च और अदरक डाल दिया। जब ये सारी तरीके से पक जाए तब आप इसके अंदर मसाले डालें, जैसे लाल मिर्च हो गया, सूखा धनिया पाउडर या चाट मसाला वगैरह, आप जो भी मसाला खाते हैं। और हल्दी नमक तो आपने पहले ही डाल दिया था, अगर कम लगे तो आप बाद में एडजस्ट कर सकते हैं। फिर आप दाल डालें और थोड़ी देर पकाने के बाद इस तड़के को आप कुकर के अंदर डाल दें। और अगर आपको खुले में पकाना तो आप खुले में पकाएं, मतलब आप सीटी ना लगवाएं, बट मेरे को जल्दी थी तो इसलिए मैंने दो से तीन सीटी लगवा दी दोबारा से। फिर आप आलू को हम फ्राई करते हैं, जिसके लिए मैंने मस्टर्ड सीड डाले हैं, थोड़ा सा जीरा और आलू को डाल दिया है। अब उसके ऊपर मैंने हरी मिर्च डाली है कटी हुई और फिर मैंने अपने मसाले डाले हैं, जैसे कि नमक, हल्दी, लाल मिर्च और सूखा धनिया पाउडर और चाट मसाला, जिससे टेस्ट अच्छा आता है। इन सभी को मिक्स करके इसको पाँच सात मिनट के लिए मैंने ऐसे ही फ्राई किया और फिर ढककर पकने के लिए छोड़ दिया। तो अब दाल भी बन गई है, जिसे मैंने हरे धनिया के साथ गार्निश करा है और थोड़ी देर में मेरे आलू भी पक गए हैं। इसको आप एक दो बार चलाते रहें, अदरवाइज़ वो लग सकते हैं। फिर अब हम चावल बनाते हैं, जो मैं कुकर में बना रही हूँ, जिसके लिए मैंने घी डाला है कुकर में, जीरा डाल दिया है और फिर मैंने तेज़पत्ता डाला है। अब उसके बाद मैं चावल डाल देती हूँ। तो चावल के बाद आप जितने चावल लिए हैं उसका डबल आप पानी डालें और कटी हुई हरी हरी मिर्च डालें, नमक डाल दें और आप जो भी मसाले खाते हैं आप वो डालें। याद रखें कि आप थोड़ा सा नींबू का रस डालें, जिससे आपके चावल हैं आप कुकर में बना रहे हो, अदरवाइज़ वो चिपक सकते हैं। लेकिन आप नींबू का रस डालेंगे तो आपके चावल हैं वो चिपकेंगे नहीं, खिले खिले बनेंगे। तो आप देख सकते हैं कितने खिले खिले चावल बने हैं। फिर मैंने गार्निश करे और अपने टेस्ट करके खाए और आप हरे धनिए के साथ ऐसे गार्निश करके खा सकते हैं। लड्डू गोपाल को खिला नहीं सकते क्योंकि मसूर दाल का भोग लड्डू गोपाल को नहीं लगता।